सभी भव्य आत्माओं को मेरा प्रणाम। जय जिनेन्द्र। मेरा नाम चंद्रप्रभा शाह, Nipani. मेरी उम्र 59 है। आज हमें देखना है कि फागन सौ तेरस को छह की यात्रा की कहानी। आप सभी के मन में कभी ना कभी यह सवाल आता ही होगा, हमें पालीताना की यात्रा फागुन सुद तेरस को क्यों करने जाते हैं? फागुन तेरस की ऐसी क्या विशेषता है? गांवों से, शहरों से, विदेशों से इतनी संख्या में लोग भगवान आदिनाथ की यात्रा करने आते हैं, दर्शन करने आते हैं। क्या उसी दिन ऐसा खास हुआ था? क्या घटना हुई थी? क्या इतनी संख्या में लोग पालीताना यात्रा में आते हैं? तो चलिए जानते हैं कि यह घटना क्या थी। यह घटना बाविसा में बाविसा में तीर्थंकर परमात्मा श्री नेमिनाथ भगवान के समय की है, जब श्री कृष्ण महाराजा के पुत्रों में से दो पुत्र शाम्ब और प्रद्युम्न, ये दोनों नेमिनाथ भगवान की पावन वाणी सुनकर उन्हें वैराग्य उत्पन्न हुआ। भगवान नेमिनाथ भगवान के समक्ष दीक्षा ले ली और प्रभु की आज्ञा लेकर वे शत्रुंजय गिरिराज के ऊपर तपस्या और ध्यान करने लगे। अपने सभी कर्मों से मुक्त होकर फागुन शुद्ध तेरस के दिन श्री शत्रुंजय गिरिराज के ऊपर भाडवा के डोंगर ऊपर साढ़े आठ करोड़ मुनि भगवंतों के साथ मुनि शाम्ब और प्रद्युम्न की प्रद्युम्न को मोक्ष की प्राप्ति हुई। यह दिन बहुत बड़ा था और उनको याद करते हुए मोक्ष की यात्रा की स्मरण करते हुए दर्शन करने के लिए लगभग चौरासी एटी फोर हजार वर्षों से यह यात्रा की प्रथा चली आ रही है और आज भी हजारों लाखों लोग यह यात्रा करने को आते हैं। यदि आप फागुन तेरस को शत्रुंजय की यात्रा न कर सके तो घर पे ही भाव यात्रा करें और अपने कर्मों की निजरा करें। मिशन पाला, पालीताना के ध्यान में रखते हुए पालीताना में कम खर्च करें और कुछ भी ना खरीदो। कृपा करके यूट्यूब के जाके वीडियो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर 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 करना। धन्यवाद।